यस, तो लेके आया हूँ आप सबके सामने critical issues of 17-18 in GST audit of 18-19 by CA Umesh Sharma. तो ये Learn from Home जो हमारा सीरीज़ है उसका ये पार्ट नंबर 9 है और हम शुरू करते हैं कि क्या इश्यूज़ हमको यहाँ पर आने वाले हैं जो GST Audit हम 18-19 करेंगे उसमें 17-18 के। तो let's start our presentation. तो आज का एजेंडा है अपने सामने सबसे पहले तो एप्लीकेबिलिटी ऑफ GSTR9 जो एनुअल रिटर्न है, फिर बाद में 9C के एप्लीकेबिलिटी और उसके क्या अपडेट्स है, फिर 9C और 9 के अंदर क्या ऑप्शनल रिपोर्टिंग आई थी वो थोड़े से अपन रिव्यू कर लेंगे क्योंकि ये करना बहुत ज़रूरी है, तभी आगे के इश्यूज ध्यान में आएंगे। और फिर सबसे सही अप्रोच कौन सा है जो 17-18 का रिपोर्टिंग है जो 18-19 में हमने शो किया है, और यही आज का अपना सबसे बड़ा पॉइंट है डिस्कशन का। फिर इनवर्ड सप्लाईज और आउटवर्ड सप्लाईज के इश्यूज़, फिर नए जो टीडीएस के प्रोविजंस 18-19 के ऑडिट्स के लिए एप्लीकेबल होंगे, ई वे बिल जो नया आया है 1 अप्रैल 2018 से, और उसकी समरी लेते हैं। तो चलो फटाफट पढ़ाई करते हैं कि क्या करना चाहिए 17-18 के इश्यूज़ के लिए 18-19 के GST Audit में। तो जल्दी से जल्दी शुरू करते हैं। तो सबसे पहला स्लाइड, एप्लीकेबिलिटी ऑफ GSTR9 2 crore तक ऑप्शनल है 17-18 में, और 18-19 के अंदर भी 2 करोड़ तक ऑप्शनल है। तो अब सबसे बड़ा इशू जो सामने आ रहा है कि अगर मेरा 17-18 का मैंने GSTR9 file नहीं किया है क्योंकि वो ऑप्शनल था और अब मुझे फाइल करना है 18-19 का, तो GSTN network ही अपलोड होने नहीं दे रहा है। वो ये कहता है कि आप पहले 17-18 का फाइल करो तभी जाके हम 18-19 का फाइल करने देंगे। तो ये एक टेक्निकल इशू है, ये तुरंत सॉल्व करना चाहिए GSTN network ने। अब आगे जब हम चलते हैं 9C के एप्लीकेबिलिटी के ऊपर, तो 17-18 में 2 करोड़ तक था, 18-19 में इसको बढ़ाकर 5 करोड़ कर दिया है। तो what is the issue here? अब इशू ये होने वाला है कि जो रिकन्सिलेशंस है, जो डिस्क्लोजर्स है, वो GSTR9 में सफिशिएंट नहीं गिरेंगे और 9C इन लोगों को एप्लीकेबल नहीं है जिनका 2 करोड़ से 5 करोड़ का टर्नओवर है। तो इन केसेस में हम कैसे डिस्क्लोज करने वाले हैं 17-18 का डिफरेंस, ये बहुत बड़ा एक चैलेंज रहने वाला है। और आखिर के अंदर ड्यू डेट, ये 30 जून 2020 का ड्यू डेट है ऑडिट रिपोर्ट और एनुअल रिपोर्ट, अ, भरने का। देखते हैं ये आगे कैसे एक्सटेंड होगा कोरोना वायरस के चलते। अब हम देखते हैं Summary of nine and nine C applicability जो हमने अभी तक पढ़ाई कर ली, उसके अंदर जिनका दो करोड़ के नीचे टर्नओवर है यहाँ पर नाइन is optional, जिनका दो करोड़ से पाँच करोड़ का टर्नओवर है इनको G S T R nine is mandatory, जिनका पाँच करोड़ के ऊपर टर्नओवर है इनको G S T R nine plus nine C ये दोनों मैंडेटरी हो जाते हैं। तो अब चलते हैं हम summary of changes in nine and nine C. इसके लिए थोड़ा सा मैंने यहाँ पर आपको फॉर्म दे दिए हैं G S T R nine form, इसको हम फटाफट रिव्यू कर लेते हैं। और जो मेन टेबल है वो टेबल हम जो सबसे ज़्यादा डिस्कस करने वाले हैं वो टेबल नंबर फोर। तो टेबल नंबर फोर में ड्यूरिंग द फाइनेंशियल ईयर यानी बुक्स ऑफ अकाउंट्स के हिसाब से जो भी हमारा आउटवर्ड सप्लाईज है वो हमको टेबल नंबर फोर में देना है। यहाँ पर टैक्स पेएबल इन्हें टैक्सेबल अमाउंट देनी है और टैक्स अमाउंट्स यहाँ पर देने हैं। तो टेबल नंबर फोर आउटवर्ड सप्लाईज के लिए बहुत ज़रूरी है। और यहाँ पर ऑप्शनल दिया है डेबिट नोट क्रेडिट नोट्स का हमको देना है या नहीं देना है। तो ये टेबल नंबर फोर ऑलरेडी सेवनटीन एटीन में हम भर चुके हैं। सेम फॉर्म एटीन नाइनटीन के लिए है। टेबल नंबर फाइव ये एग्जाम सप्लाईज के लिए है आउटवर्ड के। फिर उसके बाद में यहाँ पर भी debit note credit note optional किए हैं। फिर आते हैं हम डिटेल्स ऑफ आईटीसी। ये जब इनवर्ड सप्लाईज के इश्यूज देखेंगे उसके अंदर हमको ये टेबल नंबर सिक्स मिलेगा, जहाँ पर थ्री बी की फिगर यहाँ ऑटो पॉपुलेटेड हो जाती है और यहाँ पर हम बुक्स के हिसाब से पूरे फिगर देते हैं, पर ये पूरे ऑप्शनल किए हैं। इनपुट्स, कैपिटल गुड्स और इनपुट सर्विसेज यहाँ पर बाइफरकेट देना है या नहीं देना है। फिर नीचे जाकर इस रो का भी हमें आगे बहुत यूज़ होने वाला है, any other ITC not specified, ये भी एक टेबल नंबर सिक्स का इम्पोर्टेंट रहेगा। फिर टेबल नंबर सेवन है, ये रिवर्सल के लिए है और रिवर्सल के टेबल के अंदर फिर से हमको अदर रिवर्सल्स का भी रो का बहुत बड़ा इंपॉर्टेंस आगे आने वाला है। और ये table number eight, table number eight के ऊपर हर बारी बवाल होता है और ये एक इंफॉर्मेटिव है और इसको ऑप्शनल भी किया है और ये भी बोला है कि पीडीएफ फॉर्म में ऑडिट के साथ में आप अलग से भर सकते हो, क्योंकि टू ए ये फिगर जो होती है ये ऑटो पॉपुलेशंस में इश्यूज करते हैं। तो एटीन नाइनटीन का जब हम करेंगे तो हमारे को पता है कि अप्रैल दो हज़ार उन्नीस से सितंबर दो हज़ार उन्नीस तक ही हम आईटीसी ले सकते हैं एटीन नाइनटीन का नाइनटीन ट्वेंटी के अंदर। और आगे चल के ये टेबल नंबर के बाद में मोस्ट इम्पॉर्टेंट टेबल आएगा हमारे लिए टेबल नंबर नाइन। ये जो टेबल नंबर नाइन है ये टेबल नंबर चार से लिंक होता है टेबल नंबर फोर से। और ये टेबल नंबर फोर के अंदर और नाइन के अंदर ये टैक्स पेएबल अमाउंट को टैली करना बहुत ज़रूरी होगा। और ये जो है ये थ्री बी के हिसाब से आने वाली फिगर है जो कि है पेड थ्रू कैश। और ये फिगर और ये फिगर के अंदर ही अपना सबसे बड़ा इशू चलने वाला है जब हम 17-18 का जब देखेंगे। तो आगे चल के ये टेबल नंबर 10, 11, ये 18-19 के अंदर के जो आउटवर्ड सप्लाईज है जो हमने 19-20 में बताए वो यहाँ पर आएंगे और यहाँ पर आईटीसी के आएंगे। भले ही ये ऑप्शनल है पर अगर 19-20 में लिया होगा नेक्स्ट इसमें आईटीसी तो वो यहाँ पर शो होगा जो हमने 17-18 में ऑलरेडी देख चुके हैं। फिर ये डिमांड्स एंड रिफंड कोई नसीब वाला होगा उसके डिमांड एंड रिफंड कुछ होंगे तो वो यहाँ पर बताए। फिर ये कंपोजिशन का ऑप्शनल टेबल है। फिर ये एच एस एन कोड का भी ऑप्शनल टेबल है। फिर ये हो गया हमारा नाइन ख़त्म यहाँ पर। अब चलते हैं हम नाइन सी, इसको भी थोड़ा ब्रशअप कर लेते हैं। ये हमारा है ऑडिट रिपोर्ट। अब ये नाइन सी भरते वक्त हमारे लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट आउटवर्ड के लिए रहेगा टेबल नंबर पाँच। ये टेबल नंबर पाँच जो है ये एनुअल बुक्स ऑफ अकाउंट से चलना है। तो यहाँ पर जो फिगर आनी है ये एनुअल बुक्स ऑफ अकाउंट से आनी है और इसको प्लस माइनस प्लस माइनस करते हुए हम पहुँचेंगे ये पूरा ओ तक। बाकी तो ये पूरे ऑप्शनल कर दिए हैं और ओ के अंदर हम सब फिगर लेंगे और ओ के अंदर जो फिगर आएगी यहाँ पर हम प्लस माइनस पूरा एक साथ डाल सकते हैं, ऐसा ऑप्शनल दिया है। और फिर GSTR9 से यहाँ पर ऑटो पिकअप होगी फिगर, जो टेबल नंबर चार, टेबल नंबर दस, ग्यारह, GSTR9 उसका समेशन मिलके यहाँ आएगा। और अगर रिकन्सिलेशन कुछ आता है तो यहाँ पर फिगर देनी है। फिर नेक्स्ट ये एग्जाम सप्लाईज का है टेबल नंबर सात, जो GSTR9 से भी टैली हो जाता है, बुक से आ जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा table number nine of nine C, ये है टैक्स पेड। तो यहाँ पर रेट वाइज इंफॉर्मेशन देने की है हमको, एक टैक्सेबल वैल्यू की और टैक्स पेएबल की, जो टैक्स पेएबल की जो बुक्स ऑफ अकाउंट से आएगी, और यहाँ पर ये मैच करनी है हमारे को GSTR9 से। तो GSTR9 के टेबल नंबर नाइन से ये आने वाला है फिगर और उसको हमको यहाँ पर मैच करना है। फिर चलते हैं हम टेबल नंबर ग्यारह, जो अगर यहाँ पर not paid है कोई तो वो यहाँ पर देना है टैक्स, उसका रिकन्सिलेशन। आईटीसी के हिसाब से टेबल नंबर बारह का बहुत बड़ा महत्व रहने वाला है GST Audit के अंदर नाइन सी में। यहाँ पर A row B row most important रहेगी, क्योंकि बी रो के अंदर ही अर्लियर फाइनेंशियल ईयर का जो भी डेटा है, जो 17-18 का जो भी फिगर रहेगा वो यहाँ पर शो होने वाला है। और फिर आगे चल के हमको ये GSTR9 से यहाँ पर टैली कर लेने का है आईटीसी, और जो भी रिकन्सिलेशन रहेगा वो यहाँ बताना है। तो ये टेबल नंबर बारह is most important for ITC disclosure. Table number चौथा ये ऑप्शनल है।
और फिर आगे जब हम चलेंगे तो टेबल नंबर 15 और 16, ये अगर कोई एडिशनल लाइबिलिटी आती है तो यहाँ पर ऑडिटर ने देना है। फिर आगे चल के जब हम देखेंगे तो आगे हमको पार्ट बी मिलता है और ये पार्ट बी के अंदर हमको इन्फॉर्मेशन देनी है, नोट्स देने हैं ऑडिटर के सिग्नेचर के साथ में क्या डिफरेंसेस थे। तो ये पार्ट बी का हमारे को नोट देने के लिए जगह दी गई है, तो वो हमको यहाँ पर देनी है। तो हमने यहाँ पर 9 और नाइन सी का ब्रशिंग अप कर लिया है। तो अब हम चलते हैं इश्यूज़ के ऊपर। तो 17-18 के अंदर जो भी आउटवर्ड सप्लाईज थे उसका हमने डिस्क्लोजर किया था 18-19 के अंदर, जो GSTR9 के टेबल नंबर 9, 10 और 11 में लिया था। 18-19 को हमने आगे उस ईयर में पे किया था, ऐसा हमने बताया था 17-18 के फिगर्स। तो अब जब 18-19 का मैं ऑडिट करूंगा तो ये मेरा स्टार्टिंग ट्रबल है, तो इसको मैं कैसे रिजॉल्व करूं। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि अप्रोच क्या होना चाहिए। तो बहुत डिटेल स्टडी करने के बाद में मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि there are two types of approach. One is three B approach, कि 18-19 के अंदर जो थ्री बी में इंफॉर्मेशन गई है उस हिसाब से GSTR9 में बताऊँ। और सबसे करेक्ट अप्रोच है और सबसे बढ़िया अप्रोच है वो है बुक्स ऑफ अकाउंट्स अप्रोच। तो जो भी बुक्स ऑफ अकाउंट्स के अंदर मेरी फिगर रहेगी वही फिगर से मैं GSTR9 tally करूँगा। तो मुझे आप सबसे रिक्वेस्ट है कि ये अप्रोच को आप ध्यान से देखिए कि बुक्स ऑफ अकाउंट्स की ही फिगर मुझे GSTR9 में लेनी है। अब जो 18-19 में मेरा बुक्स ऑफ अकाउंट्स है वो हिसाब से GSTR9 बनेगा। अब इसके अंदर कोई भी डिफरेंस अगर आएगा तो वो एक तो 17-18 का मिलेगा। अगर ये टैली हो गया तो वेल एंड गुड, अगर नहीं हुआ तो फिर पता चलेगा कि 18-19 की फिगर हमने 19-20 में अगर ली होगी तो वो वहाँ पर जाके लिंकअप होएगी। तो अब चलते हैं हम स्टेजेस टू रिजॉल्व। तो पहला स्टेज क्या है, 17-18 का डिफरेंस हम निकाल ले। फिर बाद में क्या है, बुक्स ऑफ अकाउंट्स मेरे क्या है वो देख ले 18-19 के। अगर ये दोनों में डिफरेंस आता है तो ये डिफरेंस काय का है ये देखे। वो डिफरेंस अगर 19-20 के अंदर मैंने कुछ बताया होगा, 18 का 17 18, 18 19 का कोई फिगर मैंने 19 20 में बताया था उससे टैली होगा। और अगर कोई डिफरेंस रह भी जाता है तो GSTR9 में एनुअल रिपोर्ट के अंदर मुझे एनुअल रिटर्न में मुझे लेना है। तो ये अप्रोच से हमको चलना है। हमारी पूरा ध्यान रहेगा बुक्स ऑफ अकाउंट्स के फिगर के ऊपर, क्योंकि बुक्स ऑफ अकाउंट्स की फिगर ही GSTR9 में आनी चाहिए। तो ये अप्रोच से हम चलते हैं। तो which is the correct approach, three B और बुक्स ऑफ अकाउंट्स, या कोई कहेगा कि जुगाड़, जुगाड़ मतलब क्या, मिक्स कर लूँ, कुछ थोड़ा इधर डाल दूँ, कुछ फिगर उधर की डाल दूँ, तो ये थोड़ा कंफ्यूजन होगा। तो what is the best approach? Best approach is books of accounts approach. तो let's start with our first issue. तो ये अपना फर्स्ट इशू क्या है? आउटवर्ड सप्लाई है, 17-18 का है, मैंने 18-19 में बताया था। तो मेरा आउटवर्ड सप्लाई जुलाई 17 में 10,000 गया है और वो मेरा जाना शो हुआ है GSTR1 में, पर 3B में गया है 9,000। तो इसका मतलब क्या हुआ, 1,000 रुपया शॉर्ट था। और ये मैंने अगस्त में बताया है 18-19 के अंदर। तो जब GSTR9 मैंने भरा 17-18 का, तब मैंने इसको टेबल नंबर 10 में बता दिया कि मैंने इसको 18-19 में पे किया है। तो what is our issue? Issue is 17-18 का आउटवर्ड सप्लाई 1,000 रुपया मैंने 18-19 में बताया, और अब मेरा ओरिजिनल बुक्स के हिसाब से 18-19 में 20,000 रुपये है मेरा पूरा टोटल आउटवर्ड सप्लाई। तो let's start, कैसे करेंगे? 17-18 GSTR1 is 10,000, 3B is 9,000, क्योंकि 1,000 हमने टैक्स आगे बढ़ा है। तो 18-19 में क्या होगा? 18-19 में मेरे बुक्स में 20,000 रुपया है, तो मैंने यहाँ पर 20,000 करेक्ट ले लिया है, पर 3B में मैं 21,000 रुपया लूँगा। अब यहाँ पर प्रश्न शुरू होगा कि what is your correct approach. तो correct approach is books of account approach. अब ये बुक्स ऑफ अकाउंट अप्रोच के तहत क्या होगा कि इसके अंदर टेबल नंबर चार, टेबल नंबर 4 के अंदर मैं लूँगा 20,000 जो बुक्स ऑफ अकाउंट से टैली होगा। फिर उसके हिसाब से टेबल नंबर 9 में जाऊंगा, टेबल नंबर 9 के अंदर भी 20,000 ही लूँगा। और सबसे मेन जो टैक्स पेड है वो रहेगा 21,000 के हिसाब से, जो आया है 3B के हिसाब से। तो यहाँ पर 1,000 रुपये का डिफरेंस दिखेगा, वो है 17-18 का जो टेबल नंबर 9 में है। पर यहाँ पर कोई शो नहीं कर पाएंगे हम 9 के अंदर, तो हमको ये 9C के सूटेबल नोट्स में आप ले सकते हैं कि जो 1000 रुपये का डिफरेंस है वो है 17-18 का। तो ये बुक्स ऑफ अकाउंट्स अप्रोच से चलेंगे तो फटाफट समझ में आ जाएगा, तो ये ध्यान में रखें। और अब इसी का मैं देखता हूँ 9C के अंदर क्या होगा। तो 9C में भी बुक्स अप्रोच से मैं चलता हूँ। तो टेबल नंबर 5 तो मेरा 20,000 रुपया है, वही मेरा टेबल नंबर 5 की शुरुआत भी 20,000 रहेगी और मेरा एनुअल रिटर्न नाइन भी बीस हज़ार का है तो ये टैली रहेगा। फिर टेबल नंबर नाइन में टैक्स पे जो है ये भी मेरा बीस हज़ार से चला जाएगा जो बुक्स ऑफ अकाउंट्स के है। और जो एक हज़ार रुपये का भी मेरा डिफरेंस आएगा जो सेवनटीन एटीन है वो पेड इन एटीन नाइनटीन है with reference to G S T R seven eight, ये टेबल नंबर जो टेन में मैंने बताया था सेवनटीन एटीन का, वो मुझे यहाँ पर डिस्क्लोजर्स में नोट्स में लेना पड़ेगा। तो थोड़ी दिक्कत ज़रूर है, पर to simplify books of account approach से चलेंगे तो इससे हमको बेनिफिट ज़रूर होगा। अब हम चलते हैं अपना दूसरा अप्रोच। दूसरा अप्रोच कौन सा है, एक अल्टरनेट भी है। कोई लोग सोच सकते हैं कि नहीं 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 मैं तो थ्री बी के अप्रोच से जाऊंगा। तो थ्री बी का अप्रोच क्या है कि इक्कीस हज़ार रुपये मैं बताऊँ टेबल नंबर चार में, जो मेरा बीस हज़ार था उसको इक्कीस हज़ार करूँ, जिससे क्या होगा, मेरा टैक्स पेएबल भी टैली हो जाएगा, टैक्स पेड भी टैली हो जाएगा, no change in G S T R nine. पर नाइन सी में क्या होगा, नाइन सी के अंदर फिर मुझे एक हज़ार रुपया फाइव ओ के अंदर अदर एडजस्टमेंट में डालना पड़ेगा या फिर उसको रिकन्सिलेशन में रखना पड़ेगा। तो टेबल नंबर पाँच, थ्री बी और नाइन ये सब अनरिकनसाइल अनरिकनसाइल रहेंगे और ये जो एक हज़ार रुपये का डिफरेंस है वो मुझे अनरिकनसाइल करके नोट्स में बताना पड़ेगा। तो ये अप्रोच थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक है, ये अप्रोच सही है बुक्स ऑफ अकाउंट्स का, ऐसा मुझे लगता है। अब चलते हैं नेक्स्ट इशू के ऊपर। नेक्स्ट इशू क्या है, ये मेरा आउटवर्ड सप्लाई है सत्रह अठारह का, जो मैंने एटीन नाइनटीन में बताया। अब इसके अंदर क्या मेरा इशू है, मेरा आउटवर्ड सप्लाई सत्रह अठारह का पाँच हज़ार रुपये रिपोर्ट हो गया और वो मेरा जो आउटवर्ड सप्लाई है वो साढ़े सात हज़ार रुपया रिपोर्ट हो गया थ्री बी में और G S T R one में। यानी बुक्स के हिसाब से मेरा पाँच हज़ार रुपये है पर थ्री बी में गया साढ़े सात हज़ार। तो मेरे को ढाई हज़ार रुपये का रिडक्शन करना है आउटवर्ड लाइबिलिटी के अंदर, रिवर्सल करना है, जो मैंने एटीन नाइनटीन के अंदर बताया। टेबल नंबर ग्यारह में G S T R nine जब मैंने भरा सत्रह अठारह का, उसके अंदर। अब हम चलते हैं हमारे इशू के तरफ कि आउटवर्ड सप्लाई एटीन नाइनटीन में मेरे बीस हज़ार रुपये है, बुक्स के हिसाब से ये फिगर सही है। तो अब क्या हुआ है, सेवनटीन एटीन के अंदर चले हम, जी एस टी आर वन में सात हज़ार पाँच सौ गया है, थ्री बी में सात हज़ार पाँच सौ गया है, ढाई हज़ार रुपये हमने ज़्यादा भर दिए। अब एटीन नाइनटीन जब आया, जब हमने सेवनटीन एटीन का ऑडिट किया तो एटीन नाइनटीन के अंदर मैंने इसका इफेक्ट लिया। वो क्या इफेक्ट लिया, थ्री बी मैंने साढ़े सात हज़ार का भर दिया और जी एस टी आर वन मैंने बीस हज़ार का भर दिया, जो बुक्स ऑफ अकाउंट से मेरा मैच हो गया। अब बुक्स अप्रोच से हम जाएंगे तो फटाफट ये गुत्थी सुलझ जाएगी। बुक्स अप्रोच क्या बोलता है कि जो भी टेबल नंबर चार है GSTR9 का, वो मैं बताऊंगा यहाँ पर बीस हज़ार रुपया। टेबल नंबर नाइन के अंदर जो टैक्स पेएबल है वो बताऊंगा मैं बीस हज़ार रुपये के हिसाब से, पर टैक्स पेड दिखेगा मेरा साढ़े सत्रह हज़ार जो थ्री बी के हिसाब से आया है। तो यहाँ पर शॉर्ट पेमेंट दिखेगा टैक्स का, जो ढाई हज़ार रुपये का शॉर्ट पेमेंट है, पर ये मैंने सत्रह अठारह में एक्सेस पे किया हूँ तो सुटेबल नोट मुझे देना पड़ेगा, या नाइन में नहीं दे सकता तो नाइन सी में देना पड़ेगा। अब यहाँ पर मेरा प्रश्न है कि उन केसेस के अंदर जो दो करोड़ से पाँच करोड़ वाले हैं, जहाँ पर नाइन सी नहीं जाने वाला है, उन केसेस में हम क्या करेंगे? तो एक मैनुअल रिकन्सिलेशन बना के रखना पड़ेगा और वहाँ पर ये नोट सबमिट करने पड़ेंगे बाद में टैक्स अथॉरिटीज़ को। अब चलते हैं नाइन सी के अंदर। तो नाइन सी के अंदर बुक अप्रोच से अगर हम चले तो क्या होगा, no effect in nine C in table five, क्योंकि बीस हज़ार रुपये बुक से बराबर आया है। फिर ये टैक्स पेड जो है यहाँ पर अनरिकनसाइल दिखेगा ढाई हज़ार रुपये का, वो हमको यहाँ पे देना पड़ेगा कि सत्रह अठारह में ऑलरेडी पे हो चुका है with suitable note in nine C. अब ये जो थ्री बी अप्रोच है, यहाँ पर अगर हम जाते हैं कि मैं थ्री बी की फिगर उठाऊँ तो यहाँ पर मेरे को मॉडिफाई करना पड़ेगा, क्योंकि साढ़े सात हज़ार का जो फिगर, साढ़े सत्रह हज़ार का फिगर को बीस हज़ार करना है, और फिर उस हिसाब से मेरे टैक्स पेबल टैक्स पे टैली हो जाएंगे, नाइन is okay. ये कब अगर होता है तो अब इसका इफेक्ट क्या होगा थ्री बी का अप्रोच का नाइन सी के अंदर, फिर यहाँ पर मुझे डिडक्शन में बताना पड़ेगा दो हज़ार पाँच सौ, क्योंकि बीस हज़ार मेरा बुक्स ऑफ अकाउंट्स है, तो फिर साढ़े सत्रह हज़ार सही चलेगा, और आगे अनरी जो भी है रिकन्सिलेशन पॉइंट्स मुझे बताने पड़ेंगे। तो इस अप्रोच में थोड़ा इशू है, यही अप्रोच सही है जो बुक्स का है। अब आगे चलते हैं पॉइंट नंबर थ्री, ये थोड़ा जुगाड़ वाला मामला है, इसके अंदर मुझे ज़्यादा डिबेट नहीं करनी है क्योंकि ये जिन जिन केसेस में आएगी स्पेशल केसेस रहेगी, अलग से इसके ऊपर डिस्कशन करना पड़ेगा। ये केस क्या है कि सत्रह अठारह का जो इफेक्ट था वो मैंने अठारह उन्नीस में बता दिया नहीं, और अठारह उन्नीस में नहीं बताया, इसके लिए फिर अब उन्नीस बीस के अंदर मुझे बताना पड़ रहा है। क्या जुगाड़ किया गया, जैसे मेरा आउटवर्ड जो था ये सत्रह अठारह का आठ हज़ार रुपया थ्री बी और GSTR1 में गया है, पर एक्चुअल दस हज़ार रुपये है, तो मेरा लाइबिलिटी दो हज़ार रुपये से बढ़ता है। मैंने क्या किया, सत्रह अठारह का जब मैंने GST audit किया तब वहाँ बता दिया कि मैंने एटीन नाइनटीन में दिया, पर एटीन नाइनटीन में तो ऑडिट किए नहीं, नाइनटीन ट्वेंटी में ऑडिट किया था सत्रह अठारह का। तो अब क्या हो गया, एक्चुअली वो जाके इफेक्ट कर रहा है 1920 में। तो अब यहाँ पर क्या है, बुक्स ऑफ अकाउंट जो है मेरे 18-19 के 20,000 ही है, 19-20 के मेरे 50,000 है। तो यहाँ जुगाड़ किया गया। क्या जुगाड़ किया, 8,000 ही बताया, थ्री बी भी 8,000 बताया, और उसमें 17-18 में ये बोला कि 2,000 रुपये मैंने 18-19 में बताए। अब 2,000 रुपये 18-19 में एक्चुअली बताए नहीं, जो बुक से मेरा 18-19 है वो टैली हो जाता है। अब जाके ध्यान में आता है, अब मैं ये बोलता हूँ कि मैंने इसको 19-20 में एडजस्ट किया हूँ और मैंने 52,000 पे टैक्स भरा हूँ, यानी 17,000 का इशू आगे ढकेला 18-19 में, 18-19 में सेटल नहीं हुआ तो उसको सेटल किया 19-20 में, यानी तीनों साल की वाट लगा दी हमने। अब क्या होगा, अब इस केस के अंदर बड़ा इशू है, 20,000 रुपये मेरा GSTR9 है जो कि बराबर टैली हो रहा है। अब इसमें अज्यूम करना पड़ेगा कि 2,000 रुपये 17-18 के, फिर 2,000 रुपये बच गए 18-19 के, जो मैंने 19-20 में बताए वो मुझे इस बार के GSTR9 में बताना पड़ेगा कि मैंने 18-19 में पे किए हैं, और उस हिसाब से ये रिकन्सिलेशन 9C में बताना पड़ेगा। बड़ा जटिल समस्या यहाँ पर आने वाली है। तो ये जो जुगाड़ वाले केसेस है ये थोड़े ध्यान से देखने पड़ेंगे। और जैसे ये चप्पल के अंदर मोबाइल का उसने स्टैंड बना दिया, उस हिसाब से ये जुगाड़ के केसेस में हर एक के केस में अलग से हमको इफ़ेक्ट लेने पड़ेंगे। वैसे ही रिवर्सल का भी जुगाड़ किसी ने किया होगा कि मुझे रिवर्सल करना था, 3,000 रुपये मेरे एक्सेस चले गए थे, तो मैंने 18-19 में बताया कि 3,000 रिवर्सल किए, पर हुआ नहीं। फिर मैंने 19-20 के अंदर वो 3,000 रिवर्सल बताए, तो क्या हुआ, 17-18 का रिवर्सल मैंने 18-19 में ठूसा, 18-19 का रिवर्सल मैंने 19-20 में ठूसा। तो सेम बुक्स ऑफ अकाउंट्स के हिसाब से GSTR9 सही है, पर 9C के अंदर GSTR9 के अंदर मुझे टेबल नंबर 10-11 में फिर से ये रिवर्सल बताना है कि जो 19-20 में किया, और वो हिसाब से यहाँ पर 9C में डिस्क्लोजर चेंज करने पड़ेंगे। तो बड़ी कठिन समस्या होने वाली है जुगाड़ वाले केसेस में। अब हम चलते हैं रिकन्सिलेशन स्टेटमेंट, जो नोट्स के अंदर हमको देना एक रिकमेंडेड है, ये मेरा एक सजेशन है कि आप दोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। कैसे बनेगा, ये जो टैक्स पेड किया है थ्री बी के हिसाब से वो फिगर मैंने यहाँ पर ले ली टेबल नंबर 9 के GSTR9 के हिसाब से। अब 17-18 का कोई शॉर्ट पेमेंट है जो मैंने 18-19 में किया, उससे मैंने रिड्यूस कर दिया। फिर कोई एक्सेस पेमेंट था 17-18 का जो मैंने 18-19 में एडजस्ट किया था, वो मैंने ऐड कर दिया। 18-19 का कुछ मैंने 19-20 में डाला, यानी आगे के साल मैंने भरा है, तो वो भी मैं ऐड कर दूँ, तो ये टोटल मेरी यहाँ पर मैच हो जाएगी। तो जब जाके मेरे बुक्स ऑफ अकाउंट से मेरा टैक्स का फिगर ये टैली होगा। और अगर ये टैली नहीं होता है तो कृपया देख ले DRC 03 का कुछ इफेक्ट होगा, अलग से पेमेंट किया होगा, रिफंड होगा, या ITC reversal होगा कैश में। तो ये एक टेबल जो है, ये एक इंपॉर्टेंट टेबल सबको बनाना चाहिए और रिकॉर्ड में रखना चाहिए, क्योंकि ये जो टेबल है ये आगे बहुत काम आने वाला है नोट्स के अंदर। अब चलते हैं हम इनवर्ड सप्लाईज के इश्यूज़ की तरफ। इनवर्ड सप्लाईज में भी क्या रिस्ट्रिक्शंस हैं कि हम GSTR9 के अंदर क्लेम नहीं कर सकते। टेबल नंबर 8 से हमको इसको टैली भी करना है और टेबल नंबर 12 9C से इसको टैली करना है। तो ये रिपोर्टिंग रिक्वायरमेंट्स हैं इनपुट टैक्स क्रेडिट की। अब क्या इसके अंदर अप्रोच हमारा रहना चाहिए? जो इनवर्ड सप्लाईज का 17-18 का आईटीसी था वो मैंने 18-19 के अंदर बताया तो कैसे रहेगा। तो यहाँ पर भी जो GSTR9 है इसको प्रॉपर अप्रोच रहेगा कि 3B के हिसाब से चले, यानी एकदम उल्टा। आउटवर्ड सप्लाई के लिए बुक्स का अप्रोच और इनवर्ड सप्लाईज के लिए 3B का अप्रोच 9 के लिए, ये ध्यान में रखें। और जो मेरा 9C है ये तो बुक अप्रोच से ही चलना चाहिए, तो ये अप्रोच यहाँ सही रहेगा। तो इनवर्ड सप्लाईज में हमारे को 3B approach से चलना है। तो क्या है हमारा पहला इशू, ये हम डिटेल में स्टडी करते हैं। आईटीसी तीस हज़ार रुपये 17-18 का छूट गया था, नहीं क्लेम कर पाए, उसको हमने 18-19 के अंदर बता दिया टेबल नंबर 13 के अंदर। और मेरा जो एक्चुअल आईटीसी 18-19 का वो है बीस हज़ार। तो अब क्या हुआ, जो 18-19 का 3B गया वो गया पचास हज़ार, जिसमें बीस हज़ार रुपये गए मेरे 18-19 के और तीस हज़ार गए 17-18 के। अब रिपोर्टिंग कैसे होगी GSTR9 के अंदर? एक है मेरा 3B approach, यहाँ पर जो ऑटो पॉपुलेटेड पचास हज़ार आया है वो टेबल नंबर 6 के अंदर ए के अंदर दिखेगा और मैं इसको आगे कुछ भी चेंज नहीं करूँगा और रिपोर्ट वैसे ही रखूँगा। पर नीचे जो टेबल नंबर 8 है यहाँ पर ऑटोमेटिक 2A अगर मेरा बुक से टैली होता है तो वो बीस हज़ार दिखेगा और मेरा 3B दिखेगा 30। तो ये तीस हज़ार का रिकन्सिलेशन मैं एक्सप्लेन कर दूंगा तो मेरा यहाँ काम बन जाएगा। अब अल्टरनेटिवली बुक अप्रोच से भी जा सकते हैं इसके अंदर, पर वो जाने का ज़्यादा फ़ायदा नहीं होगा, पर किसी को जाना है तो वो जा सकता है, तो हम अगले इसमें उसको स्टडी भी कर लेंगे। अब आते हैं हम GSTR9C। GSTR9C में क्या होगा, ये बुक अप्रोच से चलना है तो रो नंबर बारह बी जो है ITC booked in earlier financial year, जो 17-18 का है वो करंट ईयर 18-19 में लिया, तीस हज़ार यहाँ बता दिया, तो वो टैली हो गया, प्रॉपर डिस्क्लोजर के साथ 9C close हो जाता है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट इशू के ऊपर। ये क्या है, एक्सेस क्लेम किया मैंने तीन हज़ार रुपये और इसका रिवर्सल बताया मैंने 18-19 के अंदर टेबल नंबर 12 में, और 18-19 में बुक्स के हिसाब से बीस हज़ार रुपया। तो अब क्या हुआ, 18-19 का जो 3B गया वो गया सत्रह हज़ार रुपये, बीस हज़ार माइनस तीस हज़ार। फिर अब रिपोर्टिंग करनी है मुझे 18-19 के अंदर, तो कैसे करूँ, तो 3B approach से अगर मैं जाऊँ तो ऑटो पॉपुलेटेड सत्रह हज़ार रहेगा सिक्स ए में, उसी हिसाब से मैं चलूँ और आगे रिपोर्टिंग कर दूँ।
दूसरा अप्रोच एक है कि जो books approach plus three B approach, जिसको मिक्स अप्रोच भी बोलेंगे, तो सिक्स ए के अंदर जो सत्रह हज़ार रुपया है मैं उसको मॉडिफाइड कर दूंगा बीस हज़ार रुपया और तीन हज़ार रुपये जो है सेवन ए के अंदर रिवर्सल बताऊंगा। तो यहाँ पर दोनों अप्रोच से भी जा सकते हैं। तो सिक्स बी के अंदर मॉडिफिकेशन करना पड़ेगा, नहीं तो सिक्स ए के अंदर जो चल रहा है मेरा आईटीसी वो हिसाब से चलूँ। और अगर मैं सिक्स बी में मॉडिफाई करता हूँ बीस हज़ार तो मुझे तीन हज़ार रुपये रिवर्सल बताना पड़ेगा सेवनटीन एटीन में। अब टेबल नंबर एट में आएंगे तो ये बराबर सत्रह हज़ार बताएगा थ्री बी के हिसाब से। टू ए अगर सही चले हैं बुक्स ऑफ अकाउंट से तो बीस हज़ार रुपये वो रिकन्सिलेशन पॉइंट हो जाएगा। अब नाइन सी में क्या होगा, नाइन सी के अंदर एक छोटा सा जुगाड़ यहाँ पर कर सकते हैं तो देख लीजिए वो क्या है। ट्वेल्व बी जो था जिसके अंदर सत्रह अठारह का मैंने क्लेम किया है, एटीन नाइनटीन के अंदर यहाँ पर निगेटिव फिगर ले लेता है। तो अगर तीन हज़ार रुपये यहाँ अगर हम डाल देते हैं तो ट्वेल्व बी के अंदर सत्रह अठारह का निगेटिव फिगर रिवर्सल आ जाता है और मेरा विषय ख़त्म हो जाता है। अगर वैसा नहीं कर पाए तो फिर क्या ट्वेल्व एफ के अंदर अनरिकनसाइल दिखेगा, क्योंकि बीस हज़ार रुपये का मेरा आईटीसी है, हमने लिया सत्रह हज़ार, तो क्यों नहीं लिया, तो तीन हज़ार का पुराना रिवर्सल है, ये हमको शो करना पड़ेगा। तो ये अनदर ऑप्शन, और इसका प्रॉपर डिस्क्लोजर हम दे देंगे तो और भी ठीक रहेगा। तो ये थे हमारे आईटीसी के रिलेटेड ऑप्शंस। तो यहाँ पर हमको समझ में आ रही है बात कि नाइन जो बनेगा आईटीसी का, ये थ्री बी के हिसाब से चलेंगे तो ठीक रहेगा, और अगर हम उसको चेंज करते हैं तो सिक्स बी और आगे टेबल नंबर सेवन रिवर्सल का भी हमको यूज़ करना पड़ेगा। और नाइन सी के अंदर अगर ये निगेटिव फिगर यहाँ ले लेता है रिवर्सल का तो वेल एंड गुड, नहीं तो तीन हज़ार अनरिकन्सिलेशन दिखेगा और वो हिसाब से मैं नाइन सी क्लोज करूँगा। तो ये मेरे आईटीसी के इशूज जो थे ये सेवनटीन एटीन के एटीन नाइनटीन में मैंने एडजस्ट किए। अब आता है टेबल नंबर एट। ये टेबल नंबर एट जो है ये इंफॉर्मेशनल है, ऑप्शनल है, पीडीएफ के अंदर भी हम इसको ऑडिट रिपोर्ट के साथ अपलोड कर सकते हैं। अब ये हर एक जन करे तो ठीक है और नहीं तो नोट्स के अंदर कवर करे। अब हम देखते हैं टीडीएस एंड टीसीएस जो नए आए हैं, जो एटीन नाइनटीन के ऑडिट का खासियत है। सेवनटीन एटीन में टीडीएस और टीसीएस नहीं था, अब वो आ गया है एटीन नाइनटीन में। तो एटीन नाइनटीन के ऑडिट में हमको टीडीएस को गौर से करना पड़ेगा चेक। तो कैसे चेक करेंगे? तो गवर्नमेंट टीडीएस काटेगी और हमारे जो कॉन्ट्रैक्टर्स है जो गवर्नमेंट को सप्लाईज करते हैं उनके केस में टीडीएस अगर होगा, वो हमारा क्लाइंट होगा तो हमको रीचेक करना पड़ेगा। क्या रीचेक करना है कि टीडीएस इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में रिफ्लेक्ट हुआ क्या नहीं, फिर इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर से उसको आगे यूज़ होगा। और सबसे कमाल की बात, इसका इम्पैक्ट अलग से नाइन और नाइन सी में देने की कोई भी जगह नहीं है। तो फिर कैसा करेंगे? तो सूटेबल नोट देना ठीक रहेगा।
नाइन सी के अंदर कि टीडीएस इतना काटा था, हमने क्रेडिट लिया या नहीं लिया, हमारे बुक्स के अंदर उतनी लाइबिलिटी थी, डिडक्शन लाइबिलिटी नहीं, डिडक्शन का ये था, हमने उसको यूज़ किया या नहीं किया, क्योंकि कई बार G S T R seven time से नहीं भरे गए तो अठारह उन्नीस के टी डी एस है, बुक्स के अंदर डिडक्शन है पर क्लेम किया है नाइनटीन ट्वेंटी के अंदर, तो ऐसे कोई डिडक्टर के इश्यूज़ होंगे तो इसके नोट दे दे और वो हिसाब से टी डी एस का चेक करे। तो ये एक इंपॉर्टेंट है, जो नया है टी डी एस का, वो हमारे को एटीन नाइनटीन में ध्यान देना है। अब चलते हैं हम दूसरे इशू की तरफ। ये इशू है सत एटीन नाइनटीन के अंदर ई वे बिल का। कौन इस ई वे बिल के बिल्ली को पकड़ेगा? क्योंकि एज अ ऑडिटर मेरा रोल क्या है, ई वे बिल से मैंने डेटा चेक करना है या नहीं करना है, यही सबसे बड़ा प्रश्न रहेगा। तो मेरा रिक्वेस्ट आप सबको है कि आज ही सभी क्लाइंट्स को बोल दो कि भाई ई वे बिल का डेटा मुझे रिकनसाइल करके दे, तो वहीं पे वो आधा ढेर हो जाएगा, उसको भी पता चलेगा कि GST Audit कितना मुश्किल वाला काम है। हर स्टेट वाइज ई वे बिल के लिमिट्स अलग है, बनाना चाहिए, पचास हज़ार के नीचे कहीं है, कहीं जगह पे एक लाख तक बढ़ाया है, वो ध्यान रखे। फिर रिकन्सिलेशन कर ले ई वे बिल का डेटा और जीएसटी के रिटर्न्स का डेटा। इसमें आउटवर्ड का भी डेटा रिकनसाइल कर सकते हैं आप और इनवर्ड भी कर सकते हैं, पर आउटवर्ड ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, इनवर्ड के अंदर इश्यूज आ सकते हैं, तो मेजर इश्यूज है तो आपको उसका कॉग्निजेंस लेना पड़ेगा। फिर जो भी जीएसटी का डेटा गया है और जो ई वे बिल के पोर्टल पे डेटा है, पाँच दिन का डेटा मिलता है, उसको साल भर में कन्वर्ट करो, फिर उसको टैली करो। कई क्लाइंट्स को नोटिसेस भी आई है ई वे बिल के डिफरेंसेस की और थ्री बी के डिफरेंसेस की, तो उन केसेस में तो ऑडिटर ने ज़रूर इसका कॉग्निजेंस ले लेना चाहिए। फिर क्या पॉसिबल डिफरेंसेस है ई वे बिल और जीएसटी के डेटा में, तो यहाँ पर आपको मिलेगा कि एग्जम्पशन लिमिट तक ई वे बिल की ज़रूरत नहीं है, डिलीवरी चलन पे ई वे बिल बनाना पड़ता है, सप्लायर ने नहीं बनाया है, बायर ने बनाया है या ट्रांसपोर्टर ने बनाया है ई वे बिल। कई बार सप्लायर ने मल्टीपल ई वे बिल बना दिए सेम इनवॉइस के, खूब सारी गलतियाँ हुई है। एटीन नाइनटीन फर्स्ट ईयर था तो चेक करने में बहुत दिक्कतें आएगी, कई बार ये मैच नहीं होगा। तो एज अ GST ऑडिटर हमने क्रॉस चेक करना चाहिए, रीजनेबल एश्योरेंस लेना चाहिए, नहीं तो नोट्स में तो भी दे देना चाहिए कि ये अनरिकनसाइल्ड है या अनअवेलेबल है डेटा, ये क्लाइंट ने दिया नहीं है, आप क्वालिफाई करो रिपोर्ट, और अगर मिल गया तो वेल एंड गुड, क्योंकि आगे आज न कल असेसमेंट के अंदर ये सारी चीज़ें मांगे जाने वाली है। तो आउटवर्ड सप्लाई के ऊपर थोड़ा ध्यान दें, इनवर्ड सप्लाई को क्रॉस चेक कर ले। तो मेरे हिसाब से सत्रह अठारह का जो स्टार्टिंग पॉइंट था वो अगर रिजॉल्व हो गया तो एटीन नाइनटीन के ऑडिट में एंडिंग पॉइंट रहेगा ई वे बिल का डेटा का रिकन्सिलेशन। तो अगर हम देखते हैं 18-19 के अंदर समरी के अंदर आखिर के अंदर कि क्या हमारा इम्पैक्ट आने वाला है एज अ ऑडिटर, तो स्टार्टिंग ट्रबल हमारे को 17-18 का जो था वो रिजॉल्व करना है, जिसके ऊपर हमने डिबेट कर ली। आउटवर्ड सप्लाईज की रिपोर्टिंग थोड़ी ट्रिकी है, तो ये हमको जाना है बुक्स ऑफ अकाउंट अप्रोच से 9 एंड 9C के अंदर। इनवर्ड सप्लाईज की रिपोर्टिंग जो है ये थोड़ी रिस्ट्रिक्टिव है, इसमें आप 9 के अंदर थ्री बी अप्रोच से जा सकते, बुक्स ऑफ अकाउंट अप्रोच से जाएंगे तो टेबल नंबर 6 और 7 को भी डिस्टर्ब करना पड़ेगा, और 9C के लिए बुक्स ऑफ अकाउंट अप्रोच से जाएंगे। फिर जुगाड़ अगर किसी ने किया है 9 और 9C का तो बड़ा ही ट्रिकी है, थोड़ा ध्यान से देखें क्योंकि 3 साल का इफेक्ट आएगा, 17 18 18 19 19 20, जो इशू हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिए, आउटवर्ड के भी और इनवर्ड के भी। फिर नए टीडीएस के प्रोविजंस का ध्यान रखें। ई वे बिल ये हेडेक होने वाला है, तो ये एंड पॉइंट है हमारा 18-19 के डिस्कशन के अंदर। और आखिरी में एक्सटेंशन मिलेगा क्या नहीं मिलेगा कोरोना वायरस के चलते 30 जून का, और कब हमको इसमें से छुटकारा मिलेगा ये हमको पता नहीं है, पर लेट्स होप कि as a auditor I have to balance my life. आज कोरोना के वायरस के चलते लॉकडाउन्स है, तो हम ठीक से हमारा प्लानिंग कर ले, ठीक से स्ट्रेटजी बना ले, कम्युनिकेशन स्किल सीख ले, नए नए गेम्स भी सीख ले। आगे ट्रैवल प्लान्स और ये तो सारे अभी बंद है, पर फैमिली को मैक्सिमम टाइम दे, वर्क और मनी बैलेंसिंग करने की कोशिश करे। तो इसी के साथ हमारे 17-18 के जो इश्यूज़ थे वो 18-19 के ऑडिट में कौन से थे वो हमने डिस्कस किए। I am sorry for any errors and omissions in my presentation. Keep knowledge sharing, और अगर आपके कोई भी इश्यूज़ है तो मुझे ज़रूर भेजें और आपका फीडबैक मुझे ज़रूर दे। F C A Umesh Sharma at the rate Gmail dot com ये मेरा ईमेल आईडी है, इसके ऊपर आप ज़रूर दे सकते हैं, या फिर nine eight two two zero seven double nine double zero पे आप मुझे व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। तो ये भले ही यहाँ पर हैंडराइटिंग ठीक से नहीं आई है, पर ये है F C A Umesh Sharma at the rate Gmail dot com और nine eight two two zero seven double nine double zero. तो थैंक्स ये प्रेजेंटेशन सुनने के लिए। और भी इसमें रिफाइनमेंट्स और भी आपके सजेशंस होंगे तो वो हम ज़रूर इसमें इनकॉर्पोरेट करेंगे। Thank you.